इस वीडियो में हम बात करेंगे दिल की, दिल से। सबसे पहले तो मैं ये क्लियर कर दूं कि हमारे जो दिल का शेप होता है वो ऐसा नहीं होता है, ऐसा होता है। तो आइए दोस्तों, आज इस वीडियो में हम समझते हैं दिल के बारे में। दिल हमारे बॉडी का one of the most important organ होता है। इसका अगर मेन टास्क पूछे तो हमारे बॉडी में जो ब्लड का पंपिंग होती है, ब्लड का सर पंपिंग करके ब्लड का पूरी बॉडी में सर्कुलेशन करवाना, ये इसका मेन टास्क होता है। ठीक है, जैसे हमारे घर में बहुत सारे कमरे होते हैं, वैसे हार्ट में या दिल में चार चैम्बर होते हैं। ह्यूमन जो हार्ट है उसमें चार चैम्बर होते हैं, दो अलिंद और दो निलय होते हैं। ठीक है, फिर बात करें अब क्वेश्चन की, तो यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है कि क्या ज़रूरत है कि हार्ट को ब्लड को सर्कुलेशन करना पड़ता है। ठीक है, अगर इसको समझे तो सर्कुलेशन बहुत ही ज़रूरी पार्ट है, क्योंकि हमारी बॉडी जो है लगातार एनर्जी प्रोड्यूस कर रही है और एनर्जी प्रोड्यूस करना ज़रूरी है। हम जो भी टास्क कर रहे हैं, चल रहे, घूम रहे, फिर रहे हैं, सांस ले रहे हैं, तो हर काम में एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। तो वो एनर्जी कहाँ से आ रही है? जैसे हमारे घर में, हाँ, घर का जो छोटा पार्टिकल अगर देखें, जैसे रेत, सीमेंट जो भी है, उससे हमारा पूरा घर बना हुआ है। वैसे ही हमारी बॉडी का सबसे छोटा पार्टिकल जो है जिससे हमारी बॉडी बनी हुई है वो है, होती है कोशिका। तो हर कोशिका में क्या हो रहा है, मेटाबॉलिक एक्टिविटी हो रही है, ऐसी उपापचयी क्रियाएं हो रही है जिससे क्या हो रहा है, एनर्जी प्रोड्यूस हो रही है। जो हम खाना खाते हैं और उस बॉडी क्या करती है, उस खाने को डाइजेस्ट करके फिर उसको जला के एनर्जी को प्रोड्यूस करती है। तो उस एनर्जी प्रोडक्शन में ऑक्सीजन की बहुत ज़्यादा ज़्यादा ज़रूरत होती है। जैसे आपने छोटी क्लासों में देखा होगा, एक एक्सपेरिमेंट करते थे, एक मोमबत्ती को जलाते थे और उसके ऊपर का, कांच का जार हम रख देते थे। जब तक कांच के जार में ऑक्सीजन है तब तक वो मोमबत्ती जलती थी और फिर वो बुझ जाती थी। यानी कि ऑक्सीजन जब तक उसके अंदर है तब तक वो जलेगी और फिर वो बुझ जाएगी। यार इससे ये पता चलता है कि ऑक्सीजन जो है वो जलाने में बहुत ही सहायक है। ठीक वैसे ही हमारी बॉडी में भी जो एनर्जी प्रोडक्शन की जो क्रिया हो रही है उसमें ऑक्सीजन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो हम जो सांस ले रहे हैं उससे ऑक्सीजन हमारे बॉडी में आ जाती है और वो ही ऑक्सीजन ब्लड सर्कुलेशन के थ्रू, यानी कि जो हार्ट क्या करता है, ब्लड को पंप कर रहा है और उस पंपिंग के थ्रू पूरी बॉडी की जो एक एक सेल है वहाँ तक वो ऑक्सीजन पहुँचा देता है, जिससे कि एनर्जी प्रोड्यूस होती है, ताकि हम जो भी हम क्रियाएं कर रहे हैं उसके वो इजीली हम परफॉर्म कर पाएँ। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, जुड़े रहिए।